सो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि YouTube video upload करने के लिए कौन सा एप्लीकेशन सही होता है। जैसे कि दोस्तों आपका सामने दो एप्लीकेशन है, एक क्रोम ब्राउज़र और एक YouTube। दोस्तों ये दोनों में से एक ज़्यादा सही होता है, तो कौन सा एप्लीकेशन सही है आज के इस वीडियो में कंपेयर करके आप लोगों को दिखाने वाला हूं कि इस एप्लीकेशन के थ्रू आप वीडियो अपलोड करने से आपका वीडियो रैंक करने के चांसेस होता है। जैसे कि दोस्तों आप कहीं पर वीडियो अपलोड करते हो और आपका वीडियो रैंक नहीं होता है। सो दोस्तों आज के इस वीडियो में लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूँ कि किस एप्लीकेशन के थ्रू वीडियो अपलोड करने से आपका वीडियो ज़्यादातर रैंक करने के चांसेस होता है। सो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ दोस्तों एक लाइक कीजिए। तो चलिए आज के इस वीडियो शुरू करते हैं। सो दोस्तों सबसे पहले आपको मैं दिखाऊंगा कि YouTube एप्लीकेशन से वीडियो अपलोड करने से क्या क्या बेनिफिट मिलता है या क्या क्या फीचर्स मिलता है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं YouTube है, सिंपली मैं ओपन कर लेता हूँ और इसके बाद सिंपली वीडियो अपलोड करने के लिए यहाँ पर देखिए प्लस आइकन है, सिंपली इस पर क्लिक करना है। इसके बाद अपलोड वीडियो पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों चलिए मैं कोई भी एक वीडियो यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसके बाद दोस्तों सिंपली नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है।
सो दोस्तों आप।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए ऐड डिटेल्स, तो सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर एक टाइटल क्रिएट करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर डिस्क्रिप्शन लिखना है और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए विजिबिलिटी यानी कि पब्लिक अनलिस्टेड, जैसे कि मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए पब्लिक अनलिस्टेड प्राइवेट, तो चलिए मैं यहाँ पर पब्लिक प्राइवेट कर लेता हूँ। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए ऑडियंस, जैसे कि no it is not made for kids, तो सिंपली यहाँ पर क्लिक करके आप ये दोनों सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर बच्चे के लिए है तो फर्स्ट वाली ऑप्शन चूज़ करना है, अगर नॉर्मल होता है तो यहाँ पर नीचे जो ऑप्शन है चूज़ करना है। इसके बाद दोस्तों देखिए लोकेशन और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए ऐड प्लेलिस्ट, तो जैसे कि दोस्तों यहाँ पर ऐड प्लेलिस्ट मेरा एक ही है तो चलिए मैं वही सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है कि यहाँ पर देखिए अपलोड वीडियो है। दोस्तों यहाँ पर देखिए टोटल इतना ही है ऑप्शन दिया जा रहा है। और दोस्तों अगर आपका वीडियो रैंक में भेजना चाहते हो, आपका वीडियो के अंदर एसईओ सही से करना चाहते हो, तो दोस्तों ये दोनों एप्लीकेशन को कंपेयर करना होता है कि किस एप्लीकेशन में ज़्यादा फीचर्स मिलता है। और उसके बाद दोस्तों आपको मैं दिखाता हूं कि क्रोम ब्राउज़र से वीडियो अपलोड करने से क्या-क्या फीचर्स मिलता है या क्या-क्या बेनिफिट होता है। दोस्तों वीडियो गौर से देखना है, उसके बाद दोस्तों आप वीडियो अपलोड कीजिए। दोस्तों देखिए एक एक वीडियो बनाने में काफ़ी टाइम लगता है और उसके बाद दोस्तों अगर आप गलत तरीके से YouTube पर वीडियो अपलोड करते हो तो आपका वीडियो रैंक नहीं करता है और आपका जो टाइम है बिल्कुल बर्बाद होता है। इसलिए दोस्तों YouTube पर वीडियो अपलोड करने से पहले ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि किस एप्लीकेशन के थ्रू वीडियो अपलोड करने से ज़्यादा वीडियो रैंक करने का चांसेस मिलता है। सो दोस्तों चलिए क्रोम ब्राउज़र पर चलते हैं। सो दोस्तों मैंने क्रोम ब्राउज़र ओपन किया है। इसके बाद यहाँ पर देखिए कंटिन्यू टू स्टूडियो, सिंपली इस पर क्लिक करना है।
उसके बाद दोस्तों थोड़ा बहुत आपको वेट करना होता है, तो चलिए वेट कर लेते हैं कुछ सेकंड। सो दोस्तों यहाँ पर देखिए डैशबोर्ड जो है बिल्कुल ओपन हो चुका है क्रोम ब्राउज़र में। तो इसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है कि सिंपली यहाँ पर देखिए अपलोड की जो लोगो है सिंपली इस पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए वीडियो अपलोड करने का जो ऑप्शन है यहाँ पर सिलेक्ट फाइल, तो सिंपली इस पर क्लिक करना है। और इसके बाद दोस्तों क्लिक करने के बाद नीचे यहाँ पर देखिए ऑप्शन डिस्प्ले होता है, जैसे कि चूज़ फाइल गैलरी और यहाँ पर देखिए अटैच फाइल। तो चलिए मैं चूज़ फाइल फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करके कोई भी एक वीडियो यहाँ से ले लेता हूँ, क्योंकि मैं एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर दिखा रहा हूँ। तो मैंने चलिए ये वीडियो मैंने सिलेक्ट कर लिया है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं वीडियो अपलोड होना शुरू हो चुका है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डिस्क्रिप्शन पर आपने क्या क्या लिखा है यहाँ पर शो होता है। यहाँ पर दोस्तों आप टाइटल आपको लिखना होता है। और दोस्तों यहाँ पर देखिए थंबनेल अपलोड करना होता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। जैसे कि मैं ज़रा ज़रा जूम कर लेता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर प्लेलिस्ट आपको सिलेक्ट करना है। और इसके बाद दोस्तों इतना ही नहीं, यहाँ पर ढेर सारा ऑप्शन दिया जाता है। तो जैसे कि चलिए मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ, यहाँ पर नीचे देखिए yes it is made for kids, ये भी ऑप्शन यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है। तो चलिए शो मोर ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। दोस्तों शो मोर ऑप्शन पर जैसे क्लिक करेंगे तो उसके बाद दोस्तों देखिए और ऑप्शन आता है कि मतलब काफ़ी डिफरेंट है। मतलब YouTube से अगर आप वीडियो डायरेक्ट अपलोड करोगी और क्रोम ब्राउज़र से अपलोड करोगी तो काफ़ी डिफरेंट होता है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आपको लाइव प्रूफ करके दिखाता हूँ कि यहाँ पर क्या-क्या डिफरेंट होता है। जैसे कि दो-, दोस्तों यहाँ पर देखिए और भी ऑप्शन है। अगर आपका वीडियो, अ, प्रमोशन के लिए है यानी कि, तो यहाँ पर दोस्तों देखिए माई वीडियो कंटेंट पेड, अगर पेड प्रमोशन है तो दोस्तों इस बॉक्स पर, अ, चेक मार्क लगाना है और उसके बाद वीडियो अपलोड करना है। और दोस्तों यहाँ पर देखिए और ऑप्शन है ऑटोमेटिक कैप्चर, यहाँ पर आप देख सकते हैं allow, allow automatic capture, capture when available and eligible, यहाँ पर आप देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए टैग लाइन, यानी कि यहाँ से आपको टैग सेट करना है। तो जो दोस्तों चलिए मैं एग्जांपल के लिए एक टैग यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टैग कैसे यहाँ पर रैंक करता है, क्योंकि दोस्तों इस पर मेरा जो बिड आई क्यू है, सॉरी ट्यूबडी मैंने एक्सटेंशन किया है। तो चलिए मैं यहाँ पर आ, कुछ लिखता हूँ, आप देख सकते हैं जैसे कि how to grow on YouTube channel मैं यहाँ पर लिखता हूँ। उसके बाद दोस्तों आप समझ सकते हैं कि कौन सा बेटर है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ how to how to how to grow on YouTube. तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर नीचे जो टैग है यहाँ पर सजेस्ट हो रहा है, तो यही से दोस्तों आप सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों जिस टैग ज़्यादातर लोग इस्तेमाल कर रहा है तो यहाँ पर वही टैग यहाँ पर शो होता है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए प्लस आइकन है, मैं और ज़रा जूम करता हूँ। जैसे कि दोस्तों देखिए how to grow on YouTube 2022 gaming, ज़्यादातर लोग सर्च कर रहा है। नीचे यहाँ पर देखिए how to grow on YouTube 2022 Reddit, और यहाँ पर नीचे देखिए how to grow a blogging channel on YouTube 2022। तो जो चैनल सॉरी जो टैग ज़्यादातर लोग सर्च करता है वही यहाँ पर सजेस्ट में आता है। तो यही से दोस्तों आप सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों देखिए ये अलग से ये अलग एक बेनिफिट है। नीचे यहाँ पर दोस्तों देखिए लैंग्वेज एंड कैप्शन सर्टिफिकेट, तो यहाँ पर वीडियो की लैंग्वेज जो है आप चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों देखिए कैप्शन जो है, कैप्शन भी आप यहीं से लगा सकते हैं। नीचे यहाँ पर देखिए रिकॉर्डिंग डेट और यहाँ पर देखिए वीडियो लोकेशन यहीं से आप डाल सकते हो। नीचे देखिए लाइसेंस जो है, यहाँ पर देखिए लाइसेंस, तो क्रिएटिव कॉमन एट्रीब्यूशन मैंने सिलेक्ट किया है और यहाँ पर दो ऑप्शन मिलता है स्टैंडर्ड लाइसेंस। नीचे यहाँ पर देखिए publish to subscription feed and notify subscriber, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये जो आप अनचेक कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं, यानी कि मतलब आप मैनुअली के हिसाब से आप सेटिंग कर सकते हैं। इसके बाद नीचे यहाँ पर देखिए allow people to simple this content, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए जो कैटेगरी है यहाँ पर सिलेक्ट होता है। इसके बाद दोस्तों सबसे बड़ी बात यह होता है कि देखिए अलाउ ऑल कमेंट, तो दोस्तों अगर आपका वीडियो पर आप कमेंट बंद करना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए डिसेबल कमेंट ऑप्शन पर अगर आप चेक मार्क करोगे तो आपका जो वीडियो है वीडियो के नीचे कोई कमेंट नहीं कर सकता है। नीचे यहाँ पर देखिए शॉर्ट बाय, तो यहाँ पर टॉप रखना है। और इसके बाद दोस्तों देखिए show how many viewers like this video, यानी कि जितना व्यूअर्स आपका वीडियो पर क्लिक करेंगे और जितना लाइक होता है आप देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप लाइक और व्यूअर्स यहाँ पर अनचेक करते हैं तो यहाँ पर हाइड हो जाएगा। तो दोस्तों इतने ज़्यादा यहाँ पर बेनिफिट मिलता है। और सबसे जो मस्ट इम्पोर्टेंट जो होता है कि यहाँ पर टैग सर्च करने के बाद जो टैग ज़्यादातर लोग सर्च करता है यहाँ पर सजेशन में आता है और यही से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों आपका जो वीडियो है वीडियो रैंक करने के ज़्यादा चांसेस होता है। सो दोस्तों आई होप आप समझ गया होगा कि किस एप्लीकेशन के थ्रू वीडियो अपलोड करने से वीडियो ज़्यादा रैंक कर सकता है। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।